हेलो एवरिवन आज लेकर आए हो गर्यों की बहुत ही खास नारियल पाकी रेसिपी यदि रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा तो बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने इस छोटे से चैनल में तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये किस तरीके से बन जाती है एक मिक्सी ग्राइंडर में इसे बिल्कुल बारिक दरदरा हम जैसे बरूदा होता है ठीक उसी तरीके से पीस के बनाते हैं लेकिन आज हम बिल्कुल नए स्टाइल में बहुत ही स्वाधिष्ट बनाने वाले हैं तो सबसे पहले कड़ाई में लेते हैं 250 ग्राम मैं मैंने 3.500 ग्राम चीनी ली है और 100 ग्राम का कब भरके मैंने इसमें पानी एड़ किया है जब इसमें एक तार की चासनी बन जाए जब तक हमेई से पकाना है थोड़ा सा यदि आप चाहो तो फूड कलर भी एड़ कर सकते हो मैंने यहां ग्रीन कलर यूज किया है आप को भी वो सुन्दर लगनी चाहिए तो इसलिए मैंने थोड़ा सा फूड कलर यूज किया है तो देख लेते हैं इसकी एक तार की चासनी बन चुकी है इसे यदि आप 10-12 मिंट पकाएंगे तो आराम से इसकी एक तार की चासनी बन जाती है गैस आफ कर चुकी हूँ और कासा नॉर्मल हो जाए जो हमने नारियल को ग्रेट किया था उसे एड़ कर लेते हैं इसका जो दूसरा वीडियो मैंने जो मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड करके बनाई है उसका मैं लिंक दे दूँगी या आप मेरे चैनल पे देख भी सकते हैं दो या तीन तरीके से मै आप चेक कर सकते हैं तो इस तरीके से इसे ट्रांस्फर करेंगे और कोई भी पल्टा वगेरा लेंगे क्योंकि थोड़ा गरम है तो हाथ लगाने में हाथ थोड़ा जल सकता है तो इसलिए पल्टे पे थोड़ा देशी घी लगाएंगे और इसे पल्टे की हैल्प से इस तर यह बहुत जादा हार्ड नहीं बनेगी और बहुत जादा सोफ्ट भी नहीं बनेगी बहुत ही फोकी और बहुत ही स्वाधिश्ट यह बनके तयार होती है तो इसे हम रेश्ट के लिए छोड़ चुके हैं और यह अच्छी से सेट हो चुकी है इसकी हम कटिंग कर लेते हैं जि इसमें सेट से कटने ही रही है तो मैं थोड़ा पतले वाला नाइफ ले लेती हूँ और इससे हम इसकी कटिंग कर लेते हैं जो मैटीरियल हमने तयार किया था उसको आप लड्डू भी बना सकते हैं ऐसा नहीं है के नारियल पाक ही हम इसका बनाएंगे इसका आप लड्डू बांद सकते हैं जिस टाइम हमने इसे ट्रे में ट्रांसफर किया था उस टाइम इसके आप लड़ू भी बना सकते हैं दोनों ही लड़ू या पाक बनाने का प्रोसीजर सेम है ऐसा नहीं है कि लड़ू में कुछ अलग प्रोसीजर होता है सेम प्रोसीजर रहता है बस उसकी जो वाधिष्ट और बहुत ही खस्ता बनती है, ऐसी नहीं है कि यह हाड बनती है, बिलकुल वेट में भी बहुत लाइट वेट की है, तो इस तरीके से आप नवरात्रों में बनाएए या पूरी गरमी आप बनाके इस्टोर करके रख सकते हैं, इसमें कोई स्मेल वेगरा नहीं हो कोई भी खा सकता है बच्चे बड़े बुड़े जवान सभी को बहुत पसंद आती है तो कल फिर मिलती हुए एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू